हेलो एवरीबर, वेलकम बैक टो यूरोन यूट्यूब चैनल अग्री अग्री अप्डेट्स एंड इस प्रभाद वीडियो टॉप फाइब रैंकिंग के बेसिस पर होने वाली है, नौर्थ इंडिया में बेस्सी अग्रिकल्चर कोर्स के लिए कौन सी पांच यूश्टी आपके लिए बेस्ट होने वाली है, वीडियो यूश्टी के रैंकिंग, फी, प्लेस्मेंट, स्कॉलर सी तमाम फैसिल प्रदेश में लोकेशन है, जिसके कोर्स की बात करेंगे, बेस्सी अग्रिकल्चर के लिए, एकेडमिक फी, 5260 के पर यहां के, और इसका इस्टेबलिस्मेंट हुआ था, 2009 में, और जो इसकी निर्फ रैंकिंग है, वो 89 पोजिशन पे है, अल ओवर इंडिया के प्राइवे अग्रिकल्चर में, वो यहां पे अवैलबल नहीं है, एफिलियेशन की बात करें, तो UGC, NEC और AICT का अग्रिडियेशन है, ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें जो हमारे सेकेंड युनिवर्चर है, यह भी सेम लोकेशन है, यानि कि यह भी हिमांचल प्रदेश में है, इटर अस्टेबलिस्मेंट 2008 में हुई थी, इसकी NIR फ्रेंगी 110 प्लस से कॉलर स्टाइप फुली प्राइवेट है, ठीक है, और बात करें, अगर यहां पे इटरनल युश्यटी के स्कॉलर सीप फैसलिटीज को लेकर, जो स्कॉलर सीप फैसलिटीज भी अवैलबल है, यह यहां पर आपके marks पर depend करता है, accreditation ICR के यहां भी नहीं है, affiliation UGC, NEC और NCT से, जैसे कि मैंने पहले बता दिया कि हम विदाओट ICR accreditation पर बात करेंगे, तो जो इसका location है काफी अच्छी जिगे पर रोड़ी की उत्तराखंड में, काफी beautiful campus है, और course बात करें, BSC Agriculture और PG में, MSC Economic Course Running में, fees की बात करेंगे, यानि academic fee, तो academic fee आपकी BSC Agriculture के लिए approximately 68K पर है, इसकी भी NIR ranking 100 है के अंडर में, और establishment इतका 2008 में होता है, college type यह भी fully private है, guys quantum के बारे में हम और अच्छी तरिके जानेंगे, तो यहां पर जो इनका accreditation है, वो इन्होंने अपनी अभी self study report submit की है, जो जल्दी इनको मिल सकती है, scholarship की भी facilities तमाम categories में available है, जो कि आप इनके official website से देख से, तो affiliation की बात करें, तो UGC, AICT और NCTE का यहां पर affiliation है, for more update आप इनके official website को follow कर सकते हो, तमाम website के link आपको वीडियो के description box में मिल जाएंगे, and placement की बात करें, तो quantum universities का placement बहुत ही अच्छा है, BSC Agriculture course के लिए, और एक मुझे बहुत अच्छी चीज लगी यहां की, कि आप सभी लोगों के लिए internship available है, जो की जल्दी private universities में देखने को नहीं मिलती है, तो यह थी quantum university, next हम बात करने वाले है, जो मारी 4th इनुच्छोनी होने वाली है, that is AKS University मध्य प्रदेश में located है, 4th है Northern India में इसका position, अगर बात करें इनके location की, तो location इनका सतना मध्य प्रदेश में, ठीक है, course बात करेंगे, BSC Agriculture के लिए academic fee की बात करें, तो 60K per year होने वाला establishment इसका 11 में हुआ था, 2011 में, जुसकी NIRF ranking है, 120 plus में, college type private है, आप इसकी भी website वीडियो के description box में चेक आउट कर सकती है, यहां के अगर scholarship की बात करें, तो scholarship यहां पर available है, लेकिन जो categories में divided है, ठीक है, accreditation ICR के यहां भी नहीं है, affiliation की बात करें, UGC EICT का यहां पर affiliation है, आप इनकी और update इनके official website से देख सकती है, next and last जो हमारी top 5 में, जो last हमारी university होने वाली है, that is integral university, और यह भी private university है, जो की located है, लखनव, उत्तर प्रदेश में, ठीक है, तो location काफी अच्छा, इसका भी, आप लोग इसको भी follow कर सकते हैं, course की बात करें, तो course जहां पर हम बात करने वाले, BSC Agriculture के लिए, academic fee, यहां की भी 70K परियर होने वाले, जो की थोड़ी private universities में जाते है, establishment इसकी 2004 ही मुईती, NIRF ranking 110 plus ह फुली private है, ठीक है, और बात करें, scholarship की, तो scholarship की facilities अवेलेबल है, लेकिन यहां पर scholarship के टेगरी में डिवाइड़ेट है, आई से एक्टर डिशन अभी इनकी पास नहीं है, तो यह चीज़ ध्यान में रखीएगा, और affiliation की बात करें, तो affiliation यहां पर UGC, NAC, और NCTE का यहां पर affiliation है, ठीक है, तो इंडिया के तमाम universities में आपको University Grand Commission UGC का affiliation देखने को मिलेगा, I hope आपको यह वीडियों अच्छी लगी होगी, वीडियों अच्छी लगी होगी, तो उनको like और share जरू कीज़ेगा, मिलता है किसी नए वीडियों में, नए topic के साथ, अगर आपको और कोई question है तो आप यहाँ comment box में पूछ सकते हैं,